मैं हूँ अवद अपनों को दिल में कैद किये हुए अपनी यादों के मोतियों को तहजीब के डोरियों में पिरोय हुए आओ, रूबरू हो मुझसे मैं हूँ अवद लखनाओ शहर हमेशा से ही अपनी एतिहासिक समारको और मुगलई खान पान के लिए जाना गया है मुगलई खान पान की बात करें तो यहां के जाने माने लजीज कबाब सबसे पहले हमारे जहन में आते हैं इन कबाबों की लोग प्रियता सिर्फ लकनों तक ही सीमित नहीं है बलकि ये पूरे विश्व में लखनवी कबाब के नाम से मश्वूर है असियत में मसाले हैं जो सिग्रे ने किसी को बताया नहीं है हम लोग को खुद नहीं मालूम है हमारे उस्मान भाई कुदे कबाबी हम लोग तो वरकर है मतलब यह है कि पहिमा से यहां कबाब के शुर्वाती दौर की बात करें तो वह एक कहानी के रूप में बताई गई है लखनों के पूरवजों का मानना है कि कबाब की उत्पत्ती एक नवाब द्वारा हुई थी जिनका पसंदीदा वेंजन था कबाब हलाकि उम्र के साथ उनकी तब्यत खराब होती गई जिसकी वज़े से वह कबाब का लुथ नहीं उठा पा रहे थे इसके बाद सन 1996 में हाजी रैज एहमद ने अमीनाबाद में टुंडे कबाब शुरू किया जो अब ग्रैंडसेंस ओफ टुंडे कबाबी के नाम से जाना जाता है कबाब में यहां गलावटी कबाब होते है हम कि अद्यों परना बाद समय शुच ច करता है यहां की टाइजीव पराथना चलावटी काबा पराथन काफी तस्ति होते है स्वादिस कबाब जो है गलाउटी कबाब उस तरह का कबाब नहीं मिलता नहीं ये काफी स्वादिस कबाब है जब भी हम लखनों आते हैं तो यहां जरूर आते हैं नवाबों के दौर से खाए जाने वाले ये लज़दतार कबाब आज तक लखनो शहर की पहचान बने हुए हैं